ही नमचकार दोस्तों यह है LG Wing जी हां असी हजार का मोबाइल सिफ 28,500 रुपए में फिलिपकर्ट से मंगाया है तो आज इसी कहां में अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं और मैं मुझवल और सौगत आपका स्मार्ट एक इंफो में तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों यह है LG Wing जी हां यहां यहां पर देखिए फोकस फोकस हार्ड केस जी हां हार्ड केस इसमें इंक्लुडेट दिया हुआ है बैक के लिए और विंग यहां पर दिया गया है 5G यहां स्नाप्डेगन 765G प्रसेसर है जो 5B का कॉंपटेबल है यहां पर बहुत सारे ड इसकोंट हुज सबसे बड़ा जैन्ट इसकोंट कह सकते है फ्लिपकाट में दिया गया है तो यहां पर यह दिखिए जो हमने लिया है एक्चुली 8GB RAM 128GB इंबिल्ड में मेरी है तो चलिए स्टार्ट करते है इसको आंबोकसिंग करते है खुल जा सेम सेम यह आ गया यह दिख छो है यहां पर एक booklet दिया गया है और इसमें क्या-क्या-क्यावलाभालण में आपको बदाता हूं यह देखिए है इसमें हार केसं इंक्लुड है राव फ्रें convenience के screen guard दिया गया है, जो protection के लिए काफी ज़रूरी है, और ये mobile में तो बहुत ही important है, तो ये काफी अच्छा लगा मुझे in-build दिया गया है, और quick start guide है, जो बहुत सरे ग्यान की बात है इसके अंदर, जो कैसा आपको इसमें handle करना, इस phone को ये सबी पूरा detail में इसमें दिया गया है, और बहुत ही जबर्दस मेरा favorite, जबर्दस ये देखिए, यहाप प्लास्टिक कोटिंग का एक है, जो ये wrap आपको निकलना होता है, वो मैं आपको यहाँ पर बदा दूँगा, ये देखिए, ये निकाल दिया मनें, वाँ, बहुत ही सबी दिख रहा है, ये soft एक लाँ, तो ये बहुत ही soft है, पीछे की दरफ, ये देखिए, पीछे कुछ इस तरह से, जबर्दस प्लास्टिक कोटिंग दिया गया है, तो चलिए इसके विस साइड में रखते है, और क्या दिया गया है, ये box में देखिए, यहाँ पर इसमें दिया गया है, वाँ, ये देखिए, 3.5 mm jack converter, यानि की 3.5 mm jack missing है, phone में नहीं रहेगा, USB Type-C रहेगा, तो यहाँ पर converter दिया गया है, जो काफी अच्छी बात है, ये दिया गया है, और यहाँ पर headphones नहीं है, मिसिंग है, केबल दिया गया है, USB Type-C का केबल यहाँ पर दिया गया है, और charger नहीं है दोस्तों, जो मुझे बहुत ही खटका, तो आप जरू कमेर्स में बताना है कि आपको क्या लगा charger देना चाहिए था, क्योंकि 16W support करता है, 16W का charger आप भार लेने जाओगे, तो 1500 रुपे के आसपास आपको मिल जाएगा, तो चलिए यह सब परे फिलाल साइड में रख देते हैं, और हम स्टार्ट करते हैं, मोबाल चेक करते हैं, LG VING का, तो यहाँ पर यह देखिए दोस्तों, मोबाल बहुत ही बड़िया है, जबरदस, यहाँ पर लिखा हुआ है, यह देखिए, Swill Mode, जो आपको पता है, सभी को पता है कि कैसा Swill होता है, Dual Display, Main, वही उसका Highlighted Feature है, Gimbal Motion Camera, यह भी बहुत Highlighted Feature है, इस पर Camera Review में अलग सा एक वीडियो बनाऊंगा, परले में यह Mobile एक हफता पर यूज़ करूँगा, फिर आपको इसका Handsome Review अलग सा दालूँगा, और Camera Review अलग सा दालूँगा, तो ऐसा Detail में आएगा, 6.8 इंच का Full HD, Flawless, P.O.LED, Full View Display दिया गया है, यहनि कि Side से Covered Edge रहेगा, तो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही Sexy पीस लगता है दोस्तों, जी हाँ, और यहाँ पर Dual Recording दिया गया है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर यह पर निकाल देता हूँ बाजू में, वाउ, क्या फील है, बहुत ही Premium लुक है दोस्तों, तो थोड़ा सा Heavy है, but जितना मैंने सोचा उतना Heavy नहीं है, जी हाँ, यह 253 ग्राम के आसपास है, बट लगता नहीं है, यह देखिए, एक हाथ में, मैंने यहाँ पर ऐसा पकड़ा है, तो यह कुछ इस तरह से Open होता है, ठीक है, अभी पहले है, यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, लेफ्ट साड़ में, सिम स्लोट यहाँ पर दिया गया है, यह देखिए, 5G सपोर्ट करता है, यहाँ 4G, 5G से भी सपोर्ट करता है, तो राइट साड़ में यहाँ पर Volume Rockers दिया गया है, Focus, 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 भाई, क्यामारा Focus, Focus, यह देखिए, Microphone, यह देखिए, दिख रहा है, Focus, Camera, Focus, Microphone, USB, यह देखिए, 3.5M Jack missing है, और यहाँ पर USB Type-C दिया गया है, जो चार्जिंग के लिए है, और स्पिकर के ग्रिल्स दिया गया है, जो काफी अच्छा है, 3D Surrounded Sounds इसमें दिया गया है, जो काफी मुझे अच्छा लगा, और पीछे के और देखिए, यहाँ पर, Camera है, 64MP का, यह पहले 64MP, यह 13MP, यह 12MP, जो बार दस Camera दिया गया है, यह पीछे के और हो गया, अभी सामने यह देखिए, 32MP का Camera है, Pop-Up Camera है, जी हाँ, ओपर की और, आपको बता दूँ, Focus, यह दिखिए, यह है, Mechanical Camera, तो दोस्तों चलिए, बूट अप करते हैं, जादा टेम्पेस नहीं करूंगा, Power Button दबा दिया, अभी चालू हो रहा है, शुरू हो रहा है, LG Wing, Focus, LG Wing, Powered by Android, बहुत ही लंबा दिख रहा है, दोस्तों, बट जबर्दस फील हो रहा है, हाथ में, काफी, Studiness है इसमें, और एक, Durability दिख रहा है, बहुत ही मजबूत दिख रहा है, यह पीस, मुझे काफी अच्छा लगा दोस्तों, यह देखिए, ज़्यादा मोटा नहीं है, यानि की, विड्द में ज़्यादा नहीं है, बट लंबा, काफी अच्छा लग रहा है, और एक, लुक काफी अलग सा हट के, प्रिमियम लुक है, और प्रिमियम होगा भी क्यों ना, एक्चुली प्रिमियम मोबाल ही है, असी हजार का मोबाल है दोस्तों ये, आपको सिफ मिला है, 28,000 पास रुपे में, फिलिक कार्ट में, डिस्कॉंड के साथ, तो यहाँ पर देखिए, जबर्दस फील है, डिस्प्ले देखिए, कितना फ्लॉलस है, कितना सेट में, यहाँ पर देखिए, डिस्प्ले, क्या सही है, दोस्तों, आपका टामवेस नहीं करने के लिए, मैंने इससे पहले ही सेटप कर दिया है, तो चलिए, मैं स्टार्ट करते हैं हाँ पर, जो सेंसर है, मैं आपको बता देता हूँ, जो स्टार्ट करना है, पहले बंद कर देता हूँ, यह देखिए, कुछ इस तरह से आएगा आपको, आलवेस अउन डिस्प्लेश में दिया गया है, जी हाँ, तो यहाँ पर, मैं आपको बता दो हूँ, अनलोग दा स्क्रीन टो यूज अल फिचर्स, ठीक है, अभी यहाँ पर, मैं आपको पासपर्ट नहीं बताऊंगा, थोड़े देर के लिए हट जाऊंगा, यह देखिए, यह आ गया, यह आ गया, ठीक है, फोकस, तो यहाँ पर देखिए, दोस्तो, उपर नोटिफिचन कुछ इस तरह से आपको मिल जाएगा, जबरदस ब्राइटनेस है तो उस्तो, ब्राइटनेस के बाद आपको बता दूँ, यह देखिए, ब्राइटनेस, पूरा फुल रख दिया मैंने, दूप में बिल्कुल भी आपको तकलिफ नहीं होगी, जबरदस ब्राइटनेस इसमें दिया गया है, तो यहाँ पर मैं 50 ब्राइटनेस रखूंगा, यह देखिए, दोस्तों यहाँ पर बता तो इसमें 765 Snapdragon Qualcomm प्रसेसर दिया गया है, जी जो support करता है 5G को, जी हाँ 6.8 इंच का Full HD डिस्प्ले दिया गया है, जी हाँ Full HD प्लस यानिकी HDR10 को support करता है, और Full View डिस्प्ले है LG की तरफ से, तो यहाँ पर सबसे बड़िया है इसका highlight feature, तो चलिए देखते है, Swill, यह देखिए Swill, वाउ, क्या feel है, देखिए, यह उपर के ओर है, यहाँ पर नीचे के ओर है, यहाँ से भी आप यूज कर सकते हो, और वहाँ से भी आप यूज कर सकते हो, फर एजमबल कुछ भी आप लगाओ, यहाँ पर भी कुछ भी करो, यह मैं आपको detail में वीडियो इसका hands-on review, फूल हैंस-on review देने वाला हूँ, बट अभी नहीं, पहले मैं इसको use करूँगा, यह मुझे मोबल आज ही मिला है, फिलिपकार से, मैं आपको इसको use करूँगा, वान वीक, फिर इसका full hands-on review आएगा, अलग सा एक वीडियो, और camera review अलग सा वीडियो आएगा, इस तरह से आप कर सकते हो, और back आपको लेना है, तो यहाँ से आप पीछे से कर सकते हो, और कोई भी आप यह देखिए, अभी मैंने settings में यहाँ पर कमाने click किया, आभी मुझे back जाना है, तो यहाँ पर ऐसा click करना है, बस तो पीछे आजाएगा, तो यह ऐसा है, यहाँ पर start में जाकर मैं आपको बता दूँ, यह देखिए, यहाँ पर आपको बता देता हूँ, कि यह मैं system में जाओंगा, यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको मिलेगा अबोट phone, तो अबोट phone में यहाँ पर देखिए, आपको दिख रहा है, LG Wing का जी हाँ इसमें आपको नेटर्ग दिखाएगा सभी दिखाएगा बहुत सारे इसमें option से दोस्तों उपर हैंट सें रिविव में मैं आपको बताने वाला हूँ फिलाल यहाँ पर आपको इतना ही मैं बताऊंगा कि बहुत ही जबादस भेथरी मोबाल है LG Wing तो बहुत ही कम्रेट में मिला तो बस आपको पसंदा तो एक लाइक जरूर करना सबस्कार करना कुछ भी आपको इसमें डाउट सो तो जरूर कमेट्स करना तो बस दोस्तों इस वड़े में इतना ही था मिलता ग्रोड में ततकले बावाए जय हिन